आज बनाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से cooker में मशरूम मसाला करी, जिसकी ग्रेवी भी हम cooker में तैयार करने वाले हैं और जिसके लिए कोई मिक्सर की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। इस मशरूम मसाला करी को bachelor's भी या फिर बिगनर्स भी बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे cooker वाले मशरूम मसाला करी। तो चलिए इसकी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मशरूम मसाला करी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे मशरूम। यहाँ पे मैंने लिए हुए करीब 400 ग्राम के आसपास मशरूम, जिसे मैंने अच्छे से पानी से धो के साफ़ कर लिया था। तो मशरूम को अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे मशरूम को मैं कट करूँगी, तो यहाँ से बीच से मैं इसे कट कर ले रही हूँ। मैं इसे यहाँ पे बड़े पीसेस में कट करके बनाऊँगी, आप चाहें तो इसके छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। तो मुझे इस तरह से बड़े पीसेस में कटे हुए मशरूम ही ज़्यादा पसंद आते हैं। और यहाँ पे कट करने के बाद हम एक बोल में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब मशरूम को करना है हमें मैरिनेट। तो यहाँ पे मैं एक टीस्पून इसमें ऐड कर रही हूँ kitchen king masala, और अच्छे से मशरूम के साथ इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो kitchen king masala आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगा। अगर आपको kitchen king masala की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट करें, मैं आपके साथ kitchen king masala की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पे kitchen king masala डाल के मैंने इसे मैरिनेट करके छोड़ दिया है। अब ग्रेवी बनाने के लिए cooker में डाल देंगे musturd oil. तो यहाँ पे मैं musturd oil में से बना रही हूँ, आप जो सा भी ऑयल खाते हो उसमें से बना सकते हैं। और ऑयल के गर्म होते ही एक टीस्पून साबुत जीरा मैंने ऐड कर दिया, साथ ही साथ ऐड कर दी हैं तीन साबुत लाल मिर्चें। और इन दोनों को थोड़ा सा हम चटकने देंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे दो बड़े साइज़ के कटे हुए प्याज। तो यहाँ पे दो बड़े साइज़ के कटे हुए प्याज मैंने ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पे प्याज को हमें ट्रांसलूसेंट होने तक कुक करना है, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, यानी प्याज का कलर भी आपको चेंज नहीं करना है, सिर्फ प्याज ट्रांसलूसेंट होना चाहिए। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ करीब 12 से 13 लहसुन की कलियाँ और ग्रेट किया हुआ अदरक। इसे भी हम प्याज के साथ थोड़ा सा भून लेंगे। तो प्याज जल्दी ट्रांसलूसेंट हो जाए इसके लिए मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। तो यहाँ पे करीब एक से डेढ़ टीस्पून के आसपास मैं नमक ऐड कर दे रही हूँ। तो अगर आप प्याज को जल्दी सॉफ्ट करना चाहते हैं ग्रेवी बनाने के लिए तो ये टिप ज़रूर याद रखिएगा कि जैसे आप प्याज में नमक डालेंगे वैसे ही प्याज बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और ट्रांसलूसेंट भी दिखने लगेंगे। तो बस यहाँ पे प्याज ट्रांसलूसेंट दिखने लगे हैं, इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर। तो जितने मैंने प्याज लिए थे बस उतने ही टमाटर मैंने ऐड किए हैं, यानी दो प्याज के साथ दो टमाटर मैंने ऐड किया है। अब यहाँ पे करीब एक मिनट तक इसे थोड़ा सा प्याज के साथ भून लें।
और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ करीब दो छोटे चम्मच हल्दी का पाउडर और एक टीस्पून ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च के पाउडर से इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आएगा। तो बस इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको ऐड करना है आधा कप पानी और cooker का लिड हम लगा लेंगे। cooker का लिड लगाने के बाद एक सीटी जैसे ही आए आपको गैस की फ्लेम को लो पे कर देना है और करीब पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे इसे कुक करना है। पाँच मिनट बाद जैसे ही प्रेशर निकल जाए वैसे ही हम cooker की लिड हटा लेंगे। और चलिए यहाँ पे दिखाती हूँ कितनी बढ़िया सी ग्रेवी का मसाला हमारा तैयार हो चुका है। ये देखिए प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अक्सर जो पीजी में रहने वाले होते हैं यानी bachelor's होते हैं उनके पास मिक्सर वगैरह कुछ भी नहीं होता। तो ऐसे में बिना मिक्सर के आप बहुत ही आसान तरीके से ही ग्रेवी तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक हैंड विस्कर मैंने लिया है, इससे अच्छे से इस तरह से मैं इसे मिक्स कर लूँगी ताकि ग्रेवी हमारी अच्छे से स्मूथ हो जाए। आप किसी करछी की हेल्प से भी ये काम कर सकते हैं अगर आपके पास हैंड विस्कर नहीं है तो। तो देखिए, चलिए दिखाती हूँ मैं आपको कितनी बढ़िया स्मूथ सी ग्रेवी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। कोई भी मिक्सर की ज़रूरत हमें नहीं पड़ी। अब एक पैन में मैं डाल दूँगी करीब एक slice butter का और इसमें हम मैरिनेट किया हुआ mashroom डाल के अच्छे से हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये हाई फ्लेम पे आपको इस काम को करना है। यहाँ पे दो मिनट तक mashroom को हाई फ्लेम पे हमें फ्राई करना है। तो देखेंगे कि कुछ ही टाइम में mashroom थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं। और यहाँ पे देखिए mashroom ने थोड़ा थोड़ा सा पानी छोड़ना भी शुरू कर दिया है। तो अब इसे हम डाल देंगे जो हमने ग्रेवी का मसाला तैयार करके रखा है। तो उसमें हमें mashroom को डाल देना है और बस इससे ज़्यादा हमें कुछ भी नहीं करना है, बस ऐड करनी है कुछ चीज़ें। तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगी करीब आधा टीस्पून के आसपास garam masala powder और थोड़ी सी kasuri methi. तो एक टीस्पून मैंने kasuri methi को भी क्रश करके इसमें ऐड कर दिया है। एक बढ़िया सा फ्लेवर आता है kasuri methi जैसे ही ऐड करेंगे। तो हमारी ग्रेवी देख रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट है। अब आप चाहें तो इसमें पानी नहीं ऐड करें, मैं थोड़ा सा पानी इसमें पैन को क्लीन करके ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं इसे राइस से खाना पसंद करती हूँ। तो मुझे ये थोड़ा सा ग्रेवी वाला ही पसंद आता है। अब यहाँ पे cooker के लिड को हमें लगा लेना है और करीब दो सीटी आने तक इसे कुक कर लेना है। अब यहाँ पे दो सीटी आने के बाद जैसे ही प्रेशर निकल जाए वैसे ही cooker का लिड हम खोल लेंगे। और ये देखिए क्या मज़ेदार mashroom masala करी बनके तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं देखने में ही कितने ज़्यादा मज़े के लग रहे हैं। तो हमारे cooker वाले mashroom masala करी बनके तैयार हैं। तो चलिए अब इसमें ऐड कर देते हैं थोड़े से बारीक कटे हुई हरी धनिया और साथ ही साथ जूलियंस में कटे हुए अदरक।
तो इस मशरूम मसाला करी को आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ या फिर राइस के साथ कैसे भी सर्व करें, बहुत ही मज़े की लगती है फ्रेंड्स। मशरूम मसाला करी को मैं राइस के साथ खाना ज़्यादा पसंद करती हूँ। आप कैसे इसे खाना पसंद करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ आपको आज के मेरे मशरूम मसाला करी की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर क्लिक करें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.